पेट्रोल और डीजल के रेट तेजी से बढ़ रहे हैं। आलम यह है कि आम आदमी को पेट्रोल और डीजल की महंगाई से राहत नहीं मिल रही है। इधर डब्ल्यूटीआई क्रूड भी पैंसठ डॉलर प्रति बैरल तक महंगा हो सकता है। असल में अनलॉक के दौर में जैसे जैसे देशों में इकोनॉमी खुल रही है, कच्चे तेल की मांग भी बढ़ रही है, इसलिए क्रूड ऑयल में इजाफा हो रहा है। पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ने का ये सबसे बड़ा कारण है। दूसरी ओर केंद्र और राज्य सरकारें अपना टैक्स कम करने को तैयार नहीं है, जिससे आम आदमी बेस प्राइस का चार गुना पे कर रहा है। आपको बता दें कि सरकारी तेल कंपनियों ने 19 फरवरी को लगातार ग्यारहवें दिन पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी की है, जिसके चलते पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 27 से 35 पैसे प्रति लीटर तक का इजाफा हुआ है। पहली बार दिल्ली में पेट्रोल नब्बे रुपये प्रति लीटर के पार बिक रहा है। वहीं मुंबई में ये सत्तानवे रुपये प्रति लीटर के आसपास है। राजस्थान के श्रीगंगानगर की बात करें तो यहाँ नॉर्मल पेट्रोल सौ रुपये प्रति लीटर के पार पहुंच गया है। यहाँ आपको ये भी बता दें कि कच्चे तेल की इंटरनेशनल मार्केट में भी कीमतों में लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है। ब्रेंट क्रूड का भाव पैंसठ डॉलर के पार है। अगर एक्सपर्ट्स की माने तो अगले कुछ दिनों में क्रूड सत्तर डॉलर प्रति बैरल तक जाने की भी संभावना है। यहाँ अब आपको जानना चाहिए कि कहां-कहां पेट्रोल और डीजल का कितना दाम बढ़ा। दिल्ली में पेट्रोल के दाम इकतीस पैसे बढ़कर नब्बे पॉइंट उन्नीस रुपये और प्रति लीटर और डीजल के दाम तैंतीस पैसे बढ़कर अस्सी पॉइंट साठ रुपये प्रति लीटर हो गए हैं। मुंबई में पेट्रोल के दाम तीस पैसे बढ़कर छियानवे पॉइंट बासठ रुपये प्रति लीटर और डीजल के दाम पैंतीस पैसे बढ़कर सत्तासी पॉइंट सड़सठ रुपये प्रति लीटर हो गए हैं। कोलकाता में पेट्रोल के दाम तीस पैसे बढ़कर नब्बे पॉइंट इकतालीस रुपये प्रति लीटर और डीजल के दाम तैंतीस पैसे बढ़कर चौरासी पॉइंट उन्नीस रुपये प्रति लीटर हो गए हैं। चेन्नई में पेट्रोल के दाम सत्ताईस पैसे बढ़कर बानवे पॉइंट पच्चीस रुपये प्रति लीटर और डीजल के दाम बत्तीस पैसे बढ़कर पचासी पॉइंट तिरसठ रुपये प्रति लीटर पहुंच गए हैं। बेंगलुरु में पेट्रोल के दाम बत्तीस पैसे बढ़कर तिरानवे पॉइंट इक्कीस रुपये प्रति लीटर और डीजल के दाम पैंतीस पैसे बढ़कर पचासी पॉइंट चवालीस रुपये प्रति लीटर हो गए हैं। वहीं अगर हम हरियाणा की बात करें तो प्रदेश के जिला अंबाला में पेट्रोल की कीमत सत्तासी पॉइंट सत्तर पैसे, भिवानी में अट्ठासी पॉइंट अट्ठासी पैसे, चरखी दादरी में अट्ठासी पॉइंट इकसठ पैसे, फरीदाबाद में अट्ठासी पॉइंट तैंतालीस पैसे, फतेहाबाद में अट्ठासी पॉइंट अठहत्तर पैसे, गुरुग्राम में सत्तासी पॉइंट तिरानवे, हिसार में अट्ठासी पॉइंट चौवन, झज्जर में अट्ठासी पॉइंट दस, जींद में सत्तासी पॉइंट तिरासी, कैथल में अट्ठासी, करनाल में सत्तासी पॉइंट सत्तर, कुरुक्षेत्र में सत्तासी पॉइंट पैंसठ, महेंद्रगढ़ में अट्ठासी पॉइंट चार, मेवात अट्ठासी पॉइंट इक्कीस, पलवल अट्ठासी पॉइंट पैंतालीस, पंचकुला सत्तासी पॉइंट सत्तानवे, पानीपत सत्तासी पॉइंट इकसठ, रेवाड़ी सत्तासी पॉइंट छिहत्तर, रोहतक अट्ठासी पॉइंट इक्कीस, सिरसा नवासी पॉइंट छियालीस, सोनीपत सत्तासी पॉइंट अट्ठानवे व यमुनानगर अट्ठासी पॉइंट बारह पैसे बढ़ा।
यहाँ ये भी बताते चले कि पेट्रोल डीजल के भाव रोजाना बदलते हैं और सुबह छह बजे अपडेट हो जाते हैं। पेट्रोल डीजल का रोज का रेट आप एसएमएस के जरिए भी जान सकते हैं। इंडियन ऑयल के कस्टमर केयर के साथ शहर का कोड लिखकर नौ दो दो चार नौ नौ दो दो चार नौ नंबर पर और बीपीएसएल उपभोक्ता rsp लिखकर नौ दो दो तीन एक एक दो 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 नंबर पर भेज जानकारी हासिल कर सकते हैं। वहीं एचपीसीएल उपभोक्ता एचपी प्राइस लिखकर नौ दो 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 जीरो एक एक दो दो नंबर पर भेजकर भाव पता कर सकते हैं। बताते चले कि बीते एक साल की बात करें तो petroleum planning and analysis cell के आंकड़ों के मुताबिक जनवरी 2020 को एक लीटर क्रूड ऑयल का भाव अट्ठासी पॉइंट चौरासी रुपये प्रति लीटर था। तब एक लीटर पेट्रोल का भाव दिल्ली में सतहत्तर पॉइंट उन्नासी रुपये था। वहीं जनवरी 2021 को एक लीटर क्रूड ऑयल का भाव पच्चीस पॉइंट बीस रुपये हुआ तो एक लीटर पेट्रोल का भाव सत्तासी रुपये प्रति लीटर पार कर गया। यानी क्रूड सस्ता होने पर भी पेट्रोल महंगा हो रहा है। यहाँ तक कि अप्रैल 2020 में जब एक लीटर क्रूड ऑयल का भाव दस रुपये से भी कम हो गया तो भी दिल्ली में पेट्रोल तिहत्तर रुपये प्रति लीटर बिक रहा था। अप्रैल के बाद पेट्रोल और डीजल में लगातार इजाफा देखने को मिला। जून 2020 में पेट्रोल 80 रुपए प्रति लीटर के आसपास आ गया तो अक्टूबर 2020 में ये पचासी रुपए प्रति लीटर तक पहुंच गया। दिसंबर 2020 में पेट्रोल छियासी रुपए पार कर गया। इधर पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि पहले की सरकारों के चलते ऐसा हो रहा है। बढ़ती कीमतों पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि मध्यम वर्ग को ऐसी कठिनाई नहीं होती यदि पहले की सरकारों ने ऊर्जा आयात की निर्भरता पर ध्यान दिया होता। ईंधन की कीमतों में लगातार हो रही वृद्धि का जिक्र किए बिना ही उन्होंने कहा कि 2019 से 20 में भारत ने अपनी घरेलू मांगों को पूरा करने के लिए पचासी प्रतिशत तेल और तिरपन प्रतिशत गैस का आयात किया है। आपको बता दें कि तमिलनाडु में गैस पाइपलाइन के रामनाथपुरम थूथुकुडी खंड का उद्घाटन करने के बाद पीएम ने ये बात कही थी। इस दौरान प्रधानमंत्री ने कहा कि क्या हमें आयात पर इतना निर्भर होना चाहिए? मैं किसी की आलोचना नहीं करना चाहता, लेकिन ये जरूर कहना चाहता हूं कि यदि हमने इस विषय पर ध्यान दिया होता तो हमारे मध्यम वर्ग को बोझ नहीं उठाना पड़ता। उन्होंने कहा कि स्वच्छ और हरित ऊर्जा के स्रोतों की दिशा में काम करना और ऊर्जा निर्भरता को कम करना हमारा सामूहिक कर्तव्य है। पीएम ने कहा कि सरकार ऊर्जा के अक्षय स्रोतों पर ध्यान केंद्रित कर रही है और 2030 तक देश में 40 प्रतिशत ऊर्जा का उत्पादन होगा। उन्होंने कहा कि लगभग छह पॉइंट बावन करोड़ टन पेट्रोलियम उत्पादों का निर्यात किया गया है। यह संख्या और भी बढ़ने की उम्मीद है। हमारी कंपनियों ने गुणवत्ता वाले तेल और गैस परिसंपत्तियों के अधिग्रहण में विदेशों में निवेश किया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार वर्तमान ऊर्जा क्षेत्र में प्राकृतिक गैस की हिस्सेदारी को 6.3 प्रतिशत से बढ़ाकर 15 प्रतिशत करने की दिशा में काम कर रही है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।